काल गुस्ताव जंग ने एक जगा लिखा है कि वट यू हेट अबाउट आदरस तेल्सू संथिंग अबाउट यॉर्सिल्फ तो इस पे इस से क्या मतलब वैस लाइन का अक्सर जिससे तुम्हें सक्त नफरत होती है उससे तुम्हें नफरत होती ही इसलिए है क्योंकि वो बिल्कुल तुम्हारे जैसा है चुंकि वो बिल्कुल तुम्हारे जैसा है इसलिए उसको भी वही चाहिए जो तुम्हें चाहिए और चुंकि उसको भी वही चाहिए जो तुम्हें चाहिए इसलिए तुम उससे नफरत करते हो क्योंकि तुम्हें लगता है कि जो तुम्हें चाहिए वो ऐसी चीज़ है जो बाटने से बट जाएगी जो सीमित है और जिस पर यदि एक का कबजा हो गया तो दूसरे को नहीं मिलेगी बात समझ रहा है दो लोग बहस कर रहे हैं दोनों क्या चाहते हैं जीत और धारणा ये है कि जीत दो में से किसी एक की हो सकती है चाहते दोनों एक ही चीज़ है क्या जीत दोनों एक को ही चाहते हैं लेकिन दोनों की धारणा है कि वो चीज दोनों की नहीं हो सकती, एक की हो सकती, इसलिए दोनों एक दूसरे से नफरत कर रहे हैं दो पुरुशें दोनों को एक ही इस्त्री चाहिए, गौर से देखा जाए तो दोनों बिलकुल भाई भाई हैं, दोनों बिलकुल एक जैसे हैं क्योंकि दोनों को एक ही इस्त्री चाहिए, पर दोनों को एक दूसरे से बड़ा दुश्मन कोई नहीं लगेगा, दोनों में बड इर्शया उठती है समझ लो तुम बिलकुल वैसे ही हो जो तुमसे बहुत नीचे का है उससे तुम्हें इर्शया नहीं उठ सकती। नौकरानी को सेठानी से इर्शया नहीं होती, नौकरानी को बगर के घर की नौकरानी से इर्शया हो जाती है, जो तुमसे बहुत उपर का हूँ उस से तुमें कोई इर्षा नहीं होती तो जिससे तुम इर्षा कर रहे हो, इर्षा करके तुम यही दर्शा देते हो कि तुम बिल्कुल वैसे ही हो और उसके जिन अवगुणों से तुम दुश्मनी रखते हो वो सब अवगुड तुम में भी है इसी लिए तो तुम उसे थे सामने वाले में दोश दिखे हैं और तुम में भी वही दोश हो तो नतीजा दो में से एक निकलेगा या तो दोस्ती या दुश्मनी सनुजना बात को सामने वाले में दोश दिखें और तुम में भी वही दोश हो तो दो में से एक नतीजा निकलेगा या तो दोस्ती होगी या दुश्मनी तुम नशेडी हो सामने वाला भी नशेडी है तो दोस्ती हो सकती है अगर बहुत सारी शराब उपलबद हो चल भाई साथ साथ पिएंगे तो दोस्ती हो जाएगी पर तुम नशेडी हो सामने वाला भी नशेडी है और बोतल एक ही है तो ततकाल दुश्मनी हो जाएगी कि किसको मिलेगी तुम और तुम्हारे सामने जो है अगर वो एक से ही है तो रिष्टा या तो दोस्ती का बनेगा या दुश्मनी का ये तब है जब तुम में वही दोश है जो दूसरे में भी है पर दूसरे में दोश है और वो दोश तुम में नहीं है तो फिर रिष्टा बनता है करुणा का दोशी को देखकर तुम में आकर्शन या विकर्शन उठे तो समझ लेना कि तुम भी बराबर के दोशी हो और दोशी को देखकर तुम में करुणा उठे तो समझ लेना कि तुम उस दोश से मुक्त हो दुनिया में बहुत दोश होंगे पर अगर वही दोश तुम में नहीं है तो तुम में दुनिया के प्रति करुणा उठेगी तुम कहोगे बिचारा अपने दोशों से कितना परिशान होगा मुझे इसकी मदद करनी चाहिए पर जो दोश दूसरे में है वही तुम में भी है तो या तो यारी हो जाएगी या रंजिश हो जाएगी और यारी करुणा नहीं होती ये जो यारी है ये थोड़े ही दिन में रंजिश में बदल जाएगी और ये जो रंजिश है थोड़े दिन में यारी में बदल जाएगी मैंने पिक्चर देखी एक तो दो उचकों ने एक आदमी को पकड़ रखा था लूटने के लिए आदमी वो कमरे में बंद कर रखा था आदमी को कमरे में बंद कर रखा था कमरे के बाहर वो दोनों भिड़ गए क्यों भिड़ गए कि कौन लूटेगा इसे लूट का माल किसका होगा क्योंकि दोनों में एक ही दोश है क्या दोश है चोरी, हिंसा, कुरूरता, लालच तो लूटने के लिए जिसको बंद कर रखा है उसको ले करके दोनों उचक्के बाहर भिड़ गए और थोड़ी देर में मैंने परदेबर देखा है कि जिसको इन्होंने बंद कर रखा था भाग गया वो भाग गया तो दोनों उचक्के एक हो गए रंजेशियारी में बदल गई वो भाग गया तो ये दोनों एक हो गए कि चल साथ-साथ पकड़ेंगे इसको 50-50 अब वो भाग रहा है और पीछे मोटर साइकल पर ये दोनों एक चला रहा है एक पीछे बैठा है थोड़ी देर पहले एक दूसरे गला काट रहे थे गला भी इसलिए काट रहे थे कि किसी को लूटना है और दोस्ती भी इनमें आपस में इसलिए हो गई कि किसी को लूटना है ये सट्र अजलो इसलिए गला रहा है और जोटना है इसलिए हो फूटना है और चला रहा है और पतला है दोश दोश की तरफ बड़ी तेजी से खिचते हैं कभी राग बनके कभी दुएश बनके मर्द भी कामुख है औरत भी कामुख है दोनों एक दूसरे की और बड़ी तेजी से खिचेंगे ये राग है दोश दोश की और खिचा इसमें भी काम दोश है पुरुश में भी काम दोश है इस्तरी में भी काम दोश है दोनों एक दूसरे की और बड़ी तेजी से खिचेंगे ये राग है और कोई तीसरी इस्तरी आ गई उसमें भी काम दोश है तो ये पहली इस्तरी उसका गला काटने दोड़ी ये दोश और दोश के बीच का दोश है दोश के प्रति करुणा रखो ये तुम्हारा रविया होना चाहिए दोशी के प्रति करुणा जो चितना दोशी हो उसके प्रति उतनी सदभावना क्या तुम जानते नहीं कि दोश के साथ कितने दुख आते हैं तो जो दोश में जी रहा है, वो तो बहुत ही दुखी होगा ना, होगा दुखी की नहीं होगा, तो दुखी के प्रति द्वेश रख के क्या करोगे, दुखी के प्रति तो जरा सदभावना रखो, दुखी के प्रति तो करूना रखो ना, झाल झाल